सुशान सिंग राजपूत की मौत ने हम सब को जिन जोड के रख दिया हैं मगर कुछ लोग जो इस चीज में माहिर हैं कि कैसे पैलर नेरेटिव चलाना है वो इस तरह से चला रहे हैं जिनका दिमाग कमजोर होता है वो डिप्रेशन में आते हैं जो बंदेने स्टैन्फोर्ड की स्कॉलर्शी वो रैंक होल्डर है इस एंट्रिंस ऑफ एंजिनेरी उसका दिमाग कमजोर कैसे हो सकता है अगर आप देखें उनके कुछ लास्ट पोस्ट क्लिरली कह रहे हैं कि लोगों को बैक करें कि प्लीज मेरी फिल्म में देखो मेरे कोई गौड फादर नहीं है मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंडस्ट्री से अपने इंट्रिव्य में वो जाहिर कर रहे हैं कि मुझे क्यों नहीं ये इंडस्ट्री अपनाती है I feel like a leftover तो क्या इसमें इस हाथसे की कोई बुनियाद नहीं है किस तरह से अगर किसी और स्टार कीप ने इस तरह से छे साथ के साल के स्पैंड में काय पोचे जैसे उनको कोई डेब्यू की कोई अगनॉलिजमेंट कोई अवर्ड नहीं मिला उनको सूपरीट फिल्मों को यह फ्लॉप भोशित कते हैं मुझे पी छे केसिस क्यों डाले गए क्यों मुझे जेल में डाले की कोशिश की गई और मुझे जो चम्चे जर्नलिस्ट है वो शुषान जैसे लोगों पे जो ब्लाइंड आइटम्स लिखते हैं कि वो साइकॉटिक है, नूरोटिक है, अडिक्ट है संजदत के अडिक्शन तो आपको बहुत क्यूट लगती है वो लोग मुझे मेसेज कते हैं कि तुम्हारा बहुत डिफिकल्ट ताइम है तुम ऐसा वैसा स्टेप मत अठा लेना ऐसा क्यों कहते हैं मुझे यह क्यों मेरे दिमाग में डालना चाहते हैं कि आप सुसाइट कर लीजे तो यह सुसाइट थी कि यह प्लाइंड मर्डर था लेकिन शुशान के गलती यह है कि वो उनकी बात मान गया उन्होंने कहा तुम वर्थ लेसों वो मान गया उसने, he didn't remember what his mother told him उन्होंने कहा कि तुम्हारा कुछ नी होगा, वो मान गया वो चाहते ही यह है कि वो इतिहास लिखे और यह लिखे कि शुशान थी कमजोर दिमाग का था वो यह नहीं बताएंगे कि कैसा चाही क्या है तो हमें यह डिसाइट करना है कि who will write the history